शिरी डक्टर क्रश्ण मिस्र मुंबई, शिरी देवेंदर मेवाडी दिली, डक्टर हंसा जी जिन ने अभी अभी अपने अनभोव साजा किये, आप जहाववासे हमारी राजदूत किनाते से, टोरेंटो में हैं, मैं आपका भी स्वागत करता हूँ, अभिननदन करता हूँ, डक्टर अन्राग जी, यूएसे से, आप हमारे बीच में पदारे, आपका भी अभिननदन, शिरी दामोदर खड़से जी, पूने, शिरी मनमोहन सहेगल जी, पटियाला, और अतिला जी, वास्तों में आपने गजब किया, एक बार अभिननदन अतिला कोतवला जी, भगवान स्री राम, भगवान स्री कृष्ण, इनके आगे जीते जी, श्री लगा, और वो आनंद हमने महसूस किया, हम भी भारत वर्षी हैं, इस भारत देश पे गोरों करते हैं, गर्व करते हैं, लेकिन मेरे मन में प्रस्ना आता था कि ये, दुनिया के दोसों से ज़्या आत्र देश है, लंका जो स्री लगाता है, आपने सार्थक किया, मैं आपका अविनंदन करता हूं, बंदन करता हूं, स्री की समरद्देश से आज परिचे हो रहा है, ये हमारा सोभाग है, भगवान राम ने सत्रा लाक साल पहले का वो पराक्रम पुरुसार्थ और उस दोर के उस व्यवस्ता के आधार प्रभगवान राम का जीवन एक अलग प्रकार से जाना जाता है, माना जाता है, और अतीत के इस काल करम में कई कई पीडियां, कई हजारों लाखों साल के सफर के बाद भी, ये कितना सुखत संयोग है, पूरे भारत की मात्य के बिंदी, हमारी ह हिंदी, उसका आनन्द महसूस कर रहा है, हम लंका से, सिरिलंका से, ऐसा लगता है कि भगवान राम का पराकम पुरसार्थ जीवन तो हुआ, और थोड़ा समय घड़ गया था, तो हिंदी की यात्रा को आगे बढ़ाने के लिए, हमारे वालमी की जिने अपनी जीवन का महत्पूर्ण समय दिया, जिसके माध्यम से आज हिंदी, दुनिया के सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भासा में से, एक भासा का गोरोपाती है, यह हमारा सवभाग यह है, मैं आपका बंदन करता हूँ, अविन अन्दन करता हूँ और फूख से थूख तक संस्क्रती मंत्री जाए, आपने भी पता का अच्छी फेरई है, आपको भी बढ़े, संस्क्रती मंत्री संस्क्रत हो जाए, और संस्क्रती की धरा को संस्कार के रूप में हमको एसास करा दे, इससे अच्छा भागी क्या हो सकता है, यह सुभाग क्य मारा है ऐसी कई सारी गल्तियां हम करते हैं लेकिन मैं हिंदी के इस भासा सम्मान समारों में उन सारे महापुर्सों को भी याद करता हूं मादो सप्रेजी से लगा करके रामधारी शीदिंकर हजारी प्रसाद दिवेदी मुंसी प्रेमचन कौन कौन से नाम की बात करें और इनके साथ साथ उन सारे महापुर्सों को भी याद करता हूं जो खुद घेर हिंदी थी जिनने आजादी में अपना बड़ा योगदान दिया महात्मा गांधी हिंदी के सबसे प्रभल पक्षदर डाक् कुल ताओं मैंसे ऐसी कई सारी अलग-अलग प्रकार की धाराय निकलती है अलग-अलग प्रकार की आसा और उम्मीद की किरिणे निकलती है जो इस अंदकार में आकास को जगमक कर देता है यह हमारा सो भाग गी उस दोर में जब चारों तर्व अंग्रेजी अंग्रेज थे और अंग्रेजों से उस पूरे वातावन को अंग्रेजीयत ने जकड रखा था ऐसे में यह अलग-अलग प्रकार के सुरी की प्रकास की रस्मिया निकल करके हमको अपनी भासा के लालित से आत्मीता से आनंद से जोड रही थी कितना कठिन दोर था जब अंग्रेजों के साम अग्रेज चले गए लेकिन अंग्रेजी रेगे यह बड़ा कठिन काल रहए बड़ी कठिन की बात आज के इस दोर में हम को केवल उनको इस्मरन करें जिनने हमको आजादी की उस अलग को उस अजादी के संगर्स का सुख देने का प्रयास किया तो आज के इस बदलते दोर म जब हम अंग्रेज तो चले गए लेकिन अंग्रेज यह था हमको क्या-क्या नुक्सान कर रही है उसका एसास कराने के लिए हमारा पुनरावलोकन के लिए एक मार्ग देती है जब हम पुनाने अपने उस भाव को देखें इसलिए हमको याद आता है जो भरा नहीं नहीं है भावों से जिसमें बहती रसदार नहीं वह कितना सुन्धर एक-एक-पंतियों के माद्यम से हमारे अंदर जो अपने राष्ट भासा का दोरों जगाने वाले हमारे सभी कवियों ने भारतेंदू हरिश्चंद्र से लेकर के सारे लोगों ने हिंदी की सिर्फ ढारा के लिए लेकिन मुझे गोर इस बात का आनन्द आता है आजादी के बाद भारत रप्नस्वर्गी यटल भीहर इवाचपई जी का अभिनेंदन करूआ जिनने सहीत राष्ट संग के उस मंच पर हिंदी को गौरानबित करने का प्रियास की हमारे अपने राजनेता भी उस लाइन में उस करेजी आती है लेकिन जब भी कोई मोका आता है और मोका किसी देश का विदेशी बेठाओ सामने या विदेश के किसी महत्पुन मंच पर हो जहां भी होते हैं वहां हिंदी का गौराव बढ़ाता है यह हमारा सवाग्य यह सश्वी प्रदानमंद्री नरेन मोदी जी के मात इतना आनन्द आता है जब मोदी जी बोलते हैं सब के बीच में से और हम सब इसका एसास कराते हैं और इसमें वाकई हम सब का इस पूरे देश वासियों का यह गौरव और गर्व की बात भी है और अभी काल के प्रवा में और उनके जो निर्ने हैं और निर्ने उसे हम और ग बोली का ये हमारे लिए काल के प्रवा में अतीत की बाते हो गई जब लडाने की बाते थी हमारे एक राज्य से दूसरे राज्य को भासा बोली लिपी के अधारप लवाते थी लेकिन मानी मोदी जी ने 2020 में जैसे राखष्टी सिक्चानिती लागू की और का कि हर भासा भासा की से लोग उपियोग करके लखाने का काम करते एसे मैं हमारी शिंह हल प्रदेश की बहन में आ करके हमारे अपने पराने उस चैन्नई और जिको नाम क्या-क्या देते है सबको संदेश दिया है और आज मानि मोदी जी के मांद्यम से हमारी सभी प्रकारकी तकनीकी सिक्षा है किसे आश्र लगता क्या क्या तरक देते थे लोग बताने परमार में बार्मार तरकर कि यहें कोई डक्टर नहीं है क्या चाहिना में कोई इंजिनियर नहीं है क्या अगर नहीं बढ़ पाएं तो क्यवल अपनी यो कि युगिता से कोई नहीं बढ़ता है वहता का अपना वेक्ति कि जन्म के साथ उसका लालित्य उसके बल्बूते पर उसकी अपनी दिमाग की कोशिकाय अपनी यात्रा तै करती ऐसे में स्वभासा का जो स्वभिमान होना चाहिए उसका एहसास होते वे आज के इस दोर में सभी भासाओं के बीच से हिंदी ने एक बड़ी अपनी कठिन लेक अब यह कठने ही हो जाती है कि जब अपन यह हिंदू बोलते हैं तो हिंदू से लोग पतानी क्या-क्या जोड़ते हैं लेकिन हिंदू का मतलब ही है कि हमारी सिंदू नदी के इदर वाला पूरा भाग यहां के निवासी जैसे अमेरिका में रेने ला अमेरिकन रूस में रे वाला है के नहीं है उसके भाव को सम उजा पद्दती अलग-अलग हो सकती लेकिन उसी प्रकार से हिंदी के प्रति भी यह जो वर्तमान का दोर चल रहा है एक तरह से अब निश्यद रूप से कह सकते हैं मुझे इस बात का घर्व के मदबदे सरकार से अब डाक्टर, इंजिन कोर्स में हिंदी में पड़के निकलेंगे और अपनी यात्रा के माध्यम से इस बात को इस रिखांकित करेंगे कोई जरूरी नहीं कि अंग्रे जी आपके पास आती तो आप डाक्टर बनते हो, इंजिनिर बनते हो, आप अपनी सोवासा से आगे बढ़ते हो और मैं इस बात के लिए आज के संस्कति मंत्राले को बढ़े दिना चाहूंगा, जिनों ने ये आज अलग अलग पकार से और एक परंपरा भी बनाई, खुरा ने अभी 22, 23, 24 परेकाट कोई उससे भी पुराना कोई पुरुसकार आपने दिया है, तो मैं बढ़े दिना चाह और उस वर्स मिला करें, एक बार फिर आप सबका अभिनंदन, लेकिन ये भी एका, जाते जाते में इस बात को जोड़ रहा था, कि हिंदी का उद्गम कहां से हुआ, हिंदी का उद्गम हुआ अवदी से, है ना, आजकल Google महराज तो वही बताते हैं, लेकिन हिंदी के लिए अपने इस देश का मद्धी प्रदेश से कोई विशेश आशिरवाद है, भगवान का देश के उत्तर प्रदेश जिसे राजी से खड़ी भासा के रूप में हिंदी ने अपनी यात्रा की, लेकिन पूरे मद्धी प्रदेश ने कितनी सुन्दरता से उसको अपना ही, जैसे भगवान राम ने बनवास काल में कदम तो बड़ा है अविद्या से बाहर, लेकिन अपनाने वाला प्रदेश तो मद्धी प्रदेश है, जहां चित्रगोट ने उनने पुरा अपना जीवन का, वो महत्पुन समय निकाला, ग्यारा वर्स से ज्यादा समय गा, इसी प्रकार स मद्धी प्रदेश ने हिंदी को उत्तर रक्षिन पूरा प्षिन, कोई जिला, कोई हिस्ता नहीं बचा, जहां हिंदी की भासा बोलते ही, जाब हम यहां बोलते हैं, तो हैसास नहीं होता, लेकिन हमारे ही लोग या हम में से जो कोई लोग हर्यारा में बोलते हैं, पंजार म में बात करते हैं तो उनको लगता कि भासा की सुन्दरता इस से अच्छी कुछ हो नहीं सकती है यह जो गोरों बनाये रखा मत्यपदेश ने परमात्मा करे किसी की नजर नहीं लगे हमारा यह विजय अभियान जारी पूरा देश हमारी तरह बोलने लगे यह संकल्प के साथ एक बार फिर सबकों बदे देता हूं बहुत बहुत दन्यवाद है कि हम तो हिंदी हिंदी दिवस पर यह संभारों का आयोजन किया ग्या है कि शॉट